Hello everyone, welcome to iquanta। स्वागत है आप सभी लोगों का। बात करने वाले हैं अपने इस वीडियो में हम स्टैटिक जीके की और शुरुआत करेंगे मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स जहां से कई सारे फैक्चुअल क्वेश्चंस आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे। और बात होगी कहां से, इंट्रोडक्शन यानी इंडिया का एक इंपॉर्टेंट फैक्चुअल जो इन्फॉर्मेशन होगी, इंपॉर्टेंट फैक्ट्स होंगे कि अपने देश का क्या नाम है, फिर टोटल एरिया कितनी है, पॉपुलेशन कितनी है, कितने नंबर ऑफ स्टेट्स हैं, कितनी यूटीज़ हैं, ठीक है, किस आपके यूटीज़ में कितने नंबर ऑफ स्टेट्स के साथ साथ जो यूटी यूनियन टेरिटरीज़ के आपके स्टेट्स हैं तो उसमें की राजधानी क्या है, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट फैक्ट्स आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो बेसिक्स आपको एटलीस्ट पता होना चाहिए। फिर नंबर ऑफ टॉपिक्स आपके स्टैटिक जीके में आने वाले हैं, तो एक तरीके से आपका ये बूस्टर रिवीजन के फॉर्म में होगा, जो आपकी प्रिपरेशन ऑलरेडी चल रही है उसमें एड ऑन होगा, जो कि काफ़ी बड़ा रोल प्ले करेगा आपके एग्जाम में, ठीक है। तो एक प्लेलिस्ट भी हम बना के रखेंगे, तो आराम से आप एग्जाम के समय या एग्जाम के कुछ दिन पहले अगर देख लेंगे, दो चार छः घंटे में सारे आपके ऑलमोस्ट टॉपिक्स कवर हो जाएंगे, आपके लिए बड़ा रोल प्ले करेंगे एग्जाम में अच्छे मार्क्स लाने के लिए। तो सबसे पहले बात ही हम करेंगे अपने देश का नाम क्या है। तो आर्टिकल वन में देखिए आपके दिया हुआ है कॉन्स्टिट्यूशन के, इंडिया that is Bharat, ठीक है। तो ये भारत नाम देखिए सदियों से रहा है, अलग-अलग आपके टेक्स्ट में अलग-अलग समय में अलग-अलग तरीके से मेंशन किया जाता रहा है। कुछ लोग कुछ पुराणों के अनुसार, कुछ टेक्स्ट के अनुसार कहते हैं कि भारत का नाम जो है आपका किसके आधार पे पड़ा, जो ऋषभ थे उनके पुत्र के नाम पे पड़ा। फिर कुछ ने बोला है कि जो ऋषभ के एंसेस्टर्स मनु का एक अल्टरनेटिव उनका नाम हुआ करता था। कुछ का देखिए राजा भरत आपका एक कहा जाता है कि भरत एक ट्राइब हुआ करती थी जो उसके किंग हुआ करते थे, उनका नाम भरत, राजा भरत था। तो इस तरीके से आपके कई सारे तर्क दिए जाते हैं इसके पीछे, तो हमें ध्यान में रहना चाहिए अपने देश का नाम क्या है, इंडिया that is Bharat, जो कि आपके आर्टिकल वन में भी साफ-साफ लिखा है। कॉन्स्टिट्यूशन का भी देखिए बीच में कई सारे विवाद भी हुए थे कि अब भारत का नाम क्या बदला जाना चाहिए, तो बदलने की ज़रूरत ही नहीं, कॉन्स्टिट्यूशन में भी दिया है और सदियों से लोग अलग-अलग नामों से भी जान रहे हैं। बस आपको ये जानना है कि अपना देश है प्यारा भारत देश है या इंडिया, ठीक है। तो हम नाम जान गए और नाम जानने के बाद इंपॉर्टेंट फैक्ट्स, जियोग्राफिकल डेटा के बारे में जानेंगे और देखेंगे कि जो सबसे ज़्यादा क्वेश्चंस आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। यहाँ पे टोटल एरिया, टोटल एरिया कितना है अपने देश का, दुनिया का जो टोटल आपका लैंड मास है उसका कितना परसेंट है, ठीक है, कितना परसेंट इंडिया का है total geographical area of the world. तो ये हम देखेंगे thirty two lakh eighty seven thousand two hundred sixty three square kilometre है अपने देश की पूरी जो क्षेत्रफल है, ठीक है। और दुनिया का किस नंबर पे है साइज के अकॉर्डिंग, तो देखा जाए तो seventh largest country in the world है, ठीक है। भारत की रैंकिंग जो है सातवीं है। बाकी के छह देश कौन से हैं जो हमसे बड़े हैं, तो फिर रसिया सबसे बड़ा, फिर उसके बाद Canada, China, USA, Brazil and Australia, ठीक है। इनका भी आपको एरिया वगैरह जानना चाहिए, लेकिन उतना डीप में आपको जानने की ज़रूरत नहीं। बस हमें यही जानना है अपने देश का क्या है, किस नंबर का है और बाकी के छः बड़े देश, क्योंकि ये क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में भी क्वेश्चंस आपके पूछे जाते हैं बहुत बार, ठीक है।
फिर उसके बाद यहाँ पे आप देखिए नया फैक्ट आपको सामने आ रहा है, ठीक है। यहाँ पे एक बार और देखिए आगे वैसे लिखा भी है, कभी-कभी ये भी पूछ लिया जाता है टोटल ज्योग्राफिकल एरिया, दुनिया भर का जो टोटल ज्योग्राफिकल एरिया है उसका कितना परसेंट इंडिया के खाते में, यानी पूरी दुनिया में जो जहाँ पे इंडिया है ये कितना है, तो 2.4% है, ठीक है, ये भी ध्यान में रखिएगा, ठीक है। फिर उसके बाद यहाँ पे आपका क्या है, लैंड फ्रंटियर और कोस्ट लाइन, ठीक है। लैंड फ्रंटियर और कोस्ट लाइन क्या है, जैसे ये पूरा आपका क्या है, इंडिया मान लीजिए, ठीक है। तो इधर आपको पता है कि अरेबियन सी हो गया, इधर आपका क्या है, बे ऑफ बंगाल हो गया, ठीक है। तो ये आपका, फिर इसका बाद ये अरेबियन सी और इधर आपका, आपका क्या हो गया, इंडियन ओशन हो गया। तो ये आपका तीन लैंड मास तीन तरफ से आपका घिरा हुआ है। बाकी इधर तो आपका कोई ऐसा कोई समुद्र या ओशन वगैरह ये सब चीज़ें तो है नहीं। तो ये आपका क्या है, लैंड फ्रंटियर, मतलब चारों तरफ इसके क्या है, दोनों तरफ आपके लैंड। इधर आपको देखिए पाकिस्तान, अफगानिस्तान, फिर इधर चाइना वगैरह, ये सब सारी चीज़ें। तो यहाँ पर भी हमारी बाउंड्री है और यहाँ पर भी बाउंड्री। तो ये वाली जो समुद्र पानियों से घिरा होगा ये क्या कहलाएगा आपका, कोस्टल लाइन, ठीक है, समुद्री तट, ठीक है, समुद्री तट। फिर उसके बाद ऊपर वाला आपका लैंड फ्रंटियर, तो इसका डिस्टेंस भी पूछ लेते हैं। तो यहाँ से, जहाँ से आपका लैंड शुरू होता है, लैंड फ्रंटियर का जो पूरा डिस्टेंस हो जाती है, मतलब यहाँ गुजरात से लेके हम यहाँ कवर करते आएंगे, ये टोटल आपका आ जाता है 15,200 किलोमीटर, ठीक है। और ये आपकी जो डिस्टेंस है ये क्या है, कोस्ट लाइन है, ठीक है, 7516.6 किलोमीटर, ठीक है। तो ये भी दोनों आप ध्यान में रखिए, कोस्टल एरिया और लैंड फ्रंटियर। फिर उसके बाद ये नंबर ऑफ स्टेट्स हैं, आप देख ही रहे हो, ठीक है, जो कोस्टल एरिया में स्टेट हैं, जैसे यहाँ पे गुजरात हो गया, केरला, फिर इधर आपका आंध्र प्रदेश हो गया, सब आपके कोस्टल एरिया वाले स्टेट्स हैं। तो यहाँ पे आपको बताना होगा कि कौन सा स्टेट है जो सबसे ज़्यादा बाउंड्री कवर करता है, तो ये है आपका Gujarat. Total number of states कितने हैं, 9 है, और सबसे बड़ा जो कोस्टल, लॉन्गेस्ट कोस्टल लाइन है वो है गुजरात का, ठीक है। तो ये आप ध्यान में रखिएगा। आगे देखते हैं क्या इंफॉर्मेशन है हमारे पास जो कि इंपॉर्टेंट एग्जाम में आ जाएगा। हाँ, ये भी कभी-कभी पूछ लेते हैं, out of which state is the southern most state, which is is the northern, eastern और वेस्टर्न। आपको ये भी पता होनी चाहिए ना कि आपका ईस्ट साइड है, ये नॉर्थ साइड है, ये साउथ है और ये वेस्ट, ठीक है। ये मैप में आप देख रहे हैं ना, वेस्टर्न एरिया, ये ईस्टर्न, ये नॉर्दर्न और ये सदर्न। सो सदर्न स्टेट आपका कौन सा माना जाता है, वो है आपका तमिलनाडु। और तमिलनाडु में देखा जाए तो लैंड मतलब जमीन जो आखिरी आपका जगह है वो है आपका कन्याकुमारी, ठीक है। तो इसीलिए southern most point of Indian mainland, ये ध्यान में रखिएगा। टर्म जो आपके एग्जाम में यूज होगा, पॉइंट अगर यूज हो गया, नो मेनलैंड टर्म यूज हो गया तो कन्याकुमारी आपका जवाब नहीं रहेगा। मेनलैंड मतलब कि पानी के अलावा जमीन पे, तो, तो ये आपका कन्याकुमारी हो जाएगा। बाकी अगर सिंपल आपसे पूछ लेंगे which is the southern most point of India, तो फिर देख रहे हैं, यानी इसके पहले अगर हम जाएंगे यहाँ पे अंडमान एंड निकोबार भी तो है, ये भी तो हमारा यही टेरिटरी है, और यहाँ पे इसके पहले जाएंगे कन्याकुमारी के, तो उससे भी नीचे कुछ आपको दिख रहा होगा और फिर सदर्न मोस्ट पॉइंट आपका बदल जाएगा और वो हो जाएगा इंदिरा पॉइंट। ठीक है, तो सदर्न मोस्ट पॉइंट आपका क्या है, इंदिरा पॉइंट। अगर मेनलैंड जोड़ दिया तो वो कन्याकुमारी। ठीक है, अंतर आपको पता चल गया होगा। फिर उसके बाद यहाँ पे देखिए वही बात आपके देखिए जो मैं बता रहा था आगे आपका लिखा हुआ सदर्न मोस्ट पॉइंट क्या है, Indira point is the southern most point of India which is located कहाँ पे, Great Nicobar island of Andaman and Nicobar. तो अंडमान एंड निकोबार दो ग्रुप ऑफ आइलैंड्स, दोनों मिला के आपके अंडमान एंड निकोबार बना। तो एक अंडमान, ये आपका ऊपर वाला पोर्शन अंडमान हो जाता है, फिर नीचे वाला पोर्शन आपका निकोबार। तो अंडमान एंड निकोबार आइलैंड है, ठीक है, जो कि इसको अलग करता है आपके 10 डिग्री चैनल से। भी कई बार क्वेश्चन पूछा गया, यूपीएससी में सीधा क्वेश्चन आया, ठीक है। अंडमान एंड निकोबार आइलैंड जो हैं दोनों, तो इनको कौन सा पानी का जो चैनल है डिवाइड करता है, तो उसको 10 डिग्री चैनल कहा जाता है, ठीक है। फिर उसके बाद the countries which have a common border, किस देश के साथ हमारा कॉमन बॉर्डर मतलब बाउंड्री लाइन टच होती है, तो these are the countries Pakistan, Afghanistan, China, Nepal, Bhutan में हमारा एंड बांग्लादेश। सारे कंट्रीज सब देख रहे हैं ना, बांग्लादेश हो गया, भूटान हो गया, नेपाल हो गया, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, ठीक है, ये सब हमारी बाउंड्रीज को टच करती है। और सबसे ज़्यादा जो टच करता है वो कौन सा कंट्री है, बांग्लादेश, ठीक है, जो मोर देन 4000 किलोमीटर है, 4096 इज द एक्चुअल डिस्टेंस, ठीक है। देखिए आप खुद ही देख सकते हैं काफ़ी दूर से, देखिए यहाँ से ये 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 पूरा घिरा हुआ है, तो सबसे ज़्यादा बाउंड्रीज यही आपका कनेक्ट करता है, ठीक है। The nearest country with which India does not share a border, Sri Lanka है, ठीक है। श्रीलंका जो है आपका क्या है, नियरेस्ट है, लेकिन बॉर्डर आपका कनेक्ट नहीं कर रहा है, ठीक है, तो ये ध्यान में रखिएगा। फिर उसके बाद separated from, which is separated from by a narrow channel, जो इसको अलग कर रहा है, ये क्या है, पाक स्टेट, ठीक है। अभी पूछ सकते हैं कि किससे अलग करता है, किस चैनल से, किस वाटर बॉडी से, तो Pak state on one side और एक तरफ आपका क्या है, गल्फ ऑफ मन्नार। ये पाक स्टेट हो गया और ये आपका गल्फ ऑफ मन्नार हो गया, ठीक है। इसको हम देख लिए, मैप वगैरह आपको देखते रहना चाहिए। बाकी डेमोग्राफिक स्ट्रक्चर में देखते हैं, डेटा में हमारा जो पॉपुलेशन है तो अकॉर्डिंग टू 2011 डेटा के अकॉर्डिंग ही रहने वाला है, क्योंकि अभी नया सेंसस जब तक नहीं आएगा तब तक आपको यही जानना होगा, ठीक है। एक अरब इक्कीस करोड़ पाँच लाख उनहत्तर हजार पाँच सौ तिहत्तर लोग हैं। अब तो देखिए 140 करोड़ से ऊपर हो गए हैं, लेकिन हमें 2011 का ही सेंसस ध्यान में रखना है, जिसमें 62 करोड़ लोग क्या थे, मेल थे, और 58 करोड़ प्लस आपकी फीमेल्स थी, ठीक है। ये देखिए आपको बताए थे ना, 2.4% of the total world geographical area का हम कवर करते हैं, ठीक है, 135.79 मिलियन स्क्वायर किलोमीटर।
फिर उसके बाद हमारे पास क्या डेटा है जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है, यस, ठीक है, क्या है, 16.7% ऑफ द वर्ल्ड पॉपुलेशन, जैसे 2.4% ऑफ द, अ, आपका ज्योग्राफिकल एरिया है, उसी तरीके से आपका क्या है, टोटल पॉपुलेशन का कितना परसेंट हम लोग शेयर करते हैं, तो 16.7%। और एक डेटा यहाँ पे आपके लिए और है, सेक्स रेशियो ऑफ इंडिया 943 फीमेल्स पर 1000 मेल पे यहाँ पे आपका हमारे यहाँ का सेक्स रेशियो है, ठीक है। अब काफ़ी सुधार हुआ है, हमने आपका सेंसस आएगा तो उसमें भी हमें काफ़ी अंतर देखने को मिलेगा। ओवरऑल लिटरेसी रेट अपने यहाँ का कितना है, 74.04%, जिसमें 82% आपके मेल लिटरेट हैं और sixty five percent, sixty five point four six percent आपकी फीमेल्स लिटरेट है, ठीक है। फिर उसके बाद यहाँ पॉपुलेशन अकॉर्डिंग टू 2011 डेटा के अकॉर्डिंग यहाँ पे चाइना ही टॉप पे, लेकिन अब हम टॉप पे आ चुके हैं, तो नया सेंसस, नए डेटा वगैरह, वर्ल्ड बैंक वगैरह के डेटा जो वगैरह हैं उसमें तो हम काफ़ी आगे चल रहे हैं। इंडिया 1.21 बिलियन, उसके बाद यूएसए 30 करोड़, देख रहे हैं काफ़ी डेवलप कंट्रीज और पॉपुलेशन इतनी कम, ठीक है। 5 स्टेट्स ऐसे हैं जो अकॉर्डिंग टू एरिया सबसे बड़े हैं, ठीक है। तो ये पूछा जाता है out of which is, is the क्या है सबसे बड़े एरिया में उसको कैलकुलेट करते हैं, ठीक है। तो सबसे लार्जेस्ट स्टेट कौन सा आपका, राजस्थान, ठीक है। पहले मध्य प्रदेश हुआ करता तो मध्य प्रदेश से छत्तीसगढ़ अलग हो गया, तो अब बचा राजस्थान। पहले बहुत दिनों तक यही था मध्य प्रदेश, तो मध्य प्रदेश अब दूसरे स्थान पे आ गया। तो राजस्थान, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश और गुजरात, ये सबसे बड़े स्टेट्स में आपके आते हैं अकॉर्डिंग टू एरिया। पॉपुलेशन भी कभी-कभी पूछ लेता है, ठीक है, तो पॉपुलेशन का भी हमें जानना होगा। यूपी देखिए सबसे टॉप पे आता है पॉपुलेशन में स्टेट में। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट आपके बेसिक फैक्ट्स रहे। और भी बहुत जानकारी आपको बैक टू बैक वीडियोस आपको मैं देता रहूँगा, प्लेलिस्ट बना लूँगा, जब भी आप फ्री हों उसको देखिए और अपनी जनरल नॉलेज को बेहतर बनाइए। करंट अफेयर के भी आपके वीडियोस आएंगे, क्लासेस होती रहती करंट अफेयर की ही, ठीक है, तो उसको अच्छे से पढ़िए। तो जीके करंट अफेयर आपको फुल पैकेज के साथ आपको इस प्लेटफॉर्म पे मिलेगा। चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, ताकि आपको नोटिफिकेशन वगैरह भी समय समय पे मिलता रहे। Thank you to all of you, good luck.